निम्रत, मारिया और कबीर जो हैं वो पार्टनर हैं और प्रॉफिट शेयर करते हैं आपस में 2 to 2 to 1 के रेशियो में निम्रत, मारिया और कबीर ये तीन पार्टनर हैं जो आपस में प्रॉफिट शेयर करते हैं ना रेशियो 2 to 2 to 1 तो इनका profit sharing ratio है आपसका 2 to 1 निम्रत को ये guarantee दी गई है कि उसका profit जो है वो 1,60,000 रुपे पर आइनम से कम नहीं होगा तो guarantee निम्रत को दी गई है रुपीज 1,60,000 यानि 1,60,000 की कि उसका profit जो है इतने से कम नहीं होगा ठीक है बच्चों? अब ये guarantee किस ने दी है? कुछ नहीं दे रखा, mention कर रखा तो ये guarantee firm के द्वारा दी गई होगी निम्रत को ये बात ध्यान रखेगा जब question में ये चिस specify नहीं करी गई होती है कि guarantee किस ने दी है तो ऐसे में guarantee of profit by the firm माना जाता है इस बात को यार रखेगा और firm का जो net profit हुआ था for the year 31st March 2023 वो हुआ केवल रुपेज 1 lakh अब firm का जो profit है वो निम्रत को दिये जाने वाले minimum guarantee profit से भी कम है तो क्या firm केवल उसको 1 lakh रुपे ही देगी निम्रत को ठीक है बच्चो या उसको वो पूरा 1 lakh 60,000 रुपे देगी तो आपको मैं बता दूं बच्चो चाहे profit कम ही क्यों ना हो जाए firm का firm जो है निम्रत को पूरा 1 lakh 60,000 रुपे देगी ही देगी ठीक है बच्चो और as a result of that firm को जो भी loss होगा after giving minimum guaranteed profit to निम्रत उस बच्चेवे loss को क्योंकि पक्का firm को loss ही होगा उसके बाद तो वो बच्चेवे partners में जो कि मारिया और कबीर है उनके आपस के ratio में जो की 2 is to 1 है उसमें distribute कर देगी ठीक है बच्चो यहां भी आपसे profitable loss appropriation account मांगा गया है तो आईए इसको profitable loss appropriation account में कैसे शो करेंगे वो भी देख लेते हैं अब जब profitable loss appropriation account मनाएंगे तो firm को हुआ तो net profit ही है तो उस net profit को यहां लिख दीजे buy profitable loss account 1 lakh और यहां लिखिए to निम्रत capital account अब understood है firm को loss हो रहा है और कितना loss हो रहा है बच्चो आपको साफ नजर आ रहा है 60,000 रुपे का इस loss को हम बचे में partner बाट देंगे जो कि मार्या और कभीर है तो by loss transferred to मार्या's capital account और कभीर's capital account जो उनका आपस का ratio है 2 to 1 उसमें बाट दिया जाएगा इस 60,000 को जिसमें 40,000 निम्रत का आएगा स्वारी मार्या का आएगा और 20,000 कभीर का आएगा share of divisible loss और यह guarantee by firm था इसलिए firm ने सीधा सीधा निम्रत को उसके हिस्से का profit दे दिया जाए firm को खुद profit क्यों ना कम हुआ हो और resulting loss जो है वो फिर बचे वे पार्टनर सा बाट दिया गया उनके आपस के mutual ratio में जो की 2 to 1 था और इस तरह से हमारा यह question भी बच्चो complete हो गया